आपने बहुत से लोग ऐसे देखे होंगे जो ये कहते हैं कि हे भगवान, मेरी अमुक अमुक इच्छा पूरी कर दो, फिर मैं मंदिर में इक्यावन रुपए का प्रसाद चढ़ाऊंगा। आप देखिए, भगवान से भी सौदेबाजी करते हैं लोग। यद्यपि भगवान को तो कुछ भी नहीं चाहिए, न फल चाहिए, न मिठाई चाहिए, उसके बाद भी लोग भगवान को प्रसाद चढ़ाने की बातें कहते हैं। यह उनकी अज्ञानता है। मुख्य बात तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि लोग व्यापार में मनुष्यों के साथ तो सौदेबाजी करते ही हैं, परंतु भगवान के साथ भी सौदेबाजी करते हैं। यदि तुम हमारी अमुक अमुक इच्छाएं पूरी कर दो तो हम तुम्हें प्रसाद चढ़ाएंगे, यदि हमारी इच्छा पूरी नहीं करोगे तो नहीं चढ़ाएंगे। अजीब सौदेबाजी है ये, और वह भी भगवान के साथ। वास्तव में भगवान को ऐसी सौदेबाजी स्वीकार नहीं है, और न ही वह ऐसे आपकी इच्छाएं पूरी करने वाला है। भगवान का संदेश वेदों में बताया गया है कि तारांकन, पहले पुरुषार्थ करो तब ईश्वर फल देगा। और ये लोग उल्टी गंगा बहा रहे हैं कि पहले तुम हमारी इच्छा पूरी करो, बाद में हम तुम्हें फल मिठाई देंगे। ये लोग बातें तो ऐसी करते हैं जैसे भगवान इनकी फल मिठाई का मोहताज हो। वह भूखा बैठा हो, ये लोग खिलाएंगे तभी उसकी रक्षा होगी, अन्यथा वह भूखा ही मर जाएगा। भाइयों, वेदों के अनुसार सच्चाई को समझो। भगवान के साथ सौदेबाजी मत करो। वह आपके फल मिठाई का मोहताज नहीं है, न ही आपके फल मिठाई आदि की उसे आवश्यकता है। वह तो खाता ही नहीं, बल्कि सब संसार के लिए भोजन की व्यवस्था करता है। वेदादि शास्त्रों में बताया गया है कि सच्चे मन से पुरुषार्थ करो, बुद्धिमत्ता और ईमानदारी से पूरी मेहनत करो, आपकी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी। और वह निराकार चेतन सर्वज्ञ सर्वव्यापक सर्वशक्तिमान न्यायकारी ईश्वर ही पूरी करेगा, अन्य कोई नहीं। Swami Vivekanand Parivrajak, निदेशक दर्शन योग महाविद्यालय रोजड़, गुजरात।